जय बिहार और नमस्कार मेरे बिहार शिक्षक बहाली प्राथमिक और माध्यमिक हाई स्कूल उच्च माध्यमिक सबके आप सभी भावी शिक्षक, आप सब तीन चार दिन मेरा गैप हो गया और इसमें आप सबके लगातार कमेंट देख रहे हैं। कुछ साथी ईमेल के जरिए अपनी शिकायतें दर्ज कर रहे हैं कि अभी तमाम तरह की चीज़ें चल रही हैं, तमाम तरह के कन्फ्यूजन चल रहे हैं और आप जो हैं एकदम गायब ही हो गए, वीडियो नहीं बना रहे हैं। तो और ये इसी बीच में आप दिन देखा कि पेपर की कटिंग्स वायरल हो गई, नियोजन इकाइयाँ आ गई, बहुत सारे नियम आ गए, किसी ने कह दिया कि माइनस मार्किंग बिल्कुल नहीं होने वाली है, हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन आएगा आपको, इस लेवल पे होगा। इस तरह की तमाम चीज़ें तमाम कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले साथी जिनका शिक्षा से जगत से नाता है वो अपनी तरह से एक प्रेडिक्शन बना के टेस्ट सीरीज भी वगैरह भी बना दिए हैं और तमाम चीज़ें कन्फ्यूजनल स्थिति आ गई हैं। और इस बात को लेकर के मैं आपको बताऊँ कि जब बात हो रही थी हमारी अधिकारियों से डायस्पोरा में, तो मतलब वो रिकॉर्डिंग अगर मैं आपको डाल दूं तो मतलब आप भी देखेंगे, मतलब लिटरली हंस रहे हैं सबकी, मतलब क्या चल रहा है। देखिए आपको सारी बातों को बताया, इससे पहले ये नोटिस आपने उन्नीस तारीख की अगर आपने देख ली होगी तो ठीक है, और नहीं देखी तो मैं आपको उन्नीस तारीख की नोटिस पहले दिखाता हूं और उसके बाद आगे की बात करता हूं। उन्नीस तारीख मतलब परसों है ना, परसों की नोटिस है। और आप देखेंगे कि प्राथमिक के डायरेक्टर चेंज किए गए हैं और पंकज सर को प्राथमिक का डायरेक्टर बनाया गया है, अभी अभी तत्काल बनाया गया है। और उन्नीस तारीख को भी माध्यमिक का कन्हैया श्रीवास्तव सर को भी डायरेक्टर बनाया गया है ना। तो अभी डायरेक्टर गए हैं वहाँ पे और पंकज सर काफ़ी डायनेमिक ऑफिसर है, उनसे तो थोड़ा पर्सनल इक्वेशन है, काम करना हुआ उनके अंडर में तो थोड़ा जानकारी भी है। तो अभी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा कि ये मैं क्यों आपको अभी दिखा रहा हूँ कि ये क्या है, ठीक है। और अब बात करेंगे आपके तमाम पहलुओं पे, तो इसलिए हंसी आ रही है कि मतलब फैक्ट क्या है और चीज़ों को किस तरीके से। और ये पेपर कटिंग आपको याद है, ये पेपर कटिंग वगैरह को सीरियस होना लिया कीजिए, मैं हमेशा से कहूँगा, क्योंकि आपको पता है कि पेपर कटिंग हमेशा आपकी भर्ती एक महीने में हो जाएगा, दो महीने में हो जाएगा, ये नियमावली वो नियमावली ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, लेकिन एग्जैक्ट जो है कभी पेपर ने आपको सही नहीं बताया। और उस हिसाब से अगर आप कोर्स ले लेते हैं, मेरे कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे साथी ये पूछ रहे थे कि हम कोर्स ले लें क्या, ज्वाइन कर लें क्या, इनरोल कर लें, ये आपकी मर्जी है, पढ़ाई कभी बेकार नहीं जाती है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि अभी जो शिक्षक संबंधी बातें हैं उसको अगर आप जान लें पहले, फिर ये आपका फैसला है, आप कोर्स ले भी सकते हैं नहीं भी ले सकते हैं, जो भी पढ़िएगा वो आपके लिए अच्छा ही है। लेकिन आप अगर इसकी बात करें सिर्फ शिक्षक की, तो चलिए तमाम पहलुओं पर बात करते हैं। इससे पहले माफ़ी चाहेंगे कि भाई तीन दिन नहीं आ पाए, क्योंकि भाई बात यह है ना कि रोजी रोटी का अपना भी सवाल है यार, प्रोफेशनल लाइफ या प्रोफेशनल जीवन की कुछ मजबूरियाँ होती है, काम करना पड़ता है, घर परिवार अपना भी चलाना है ना, तो लगातार कुछ काम ऐसा प्रोफेशनली आ गया था जिसकी वजह से छुट्टी नहीं मिल पा रही कि आप लोगों के बीच में आए। क्या करें भैया, ज़िंदगी है, काम करना अपने लिए भी ज़रूरी है। यूट्यूब से घर का खर्चा नहीं चल पाता है भाई, सच बता रहे हैं, इससे थोड़ी ना चलेगा, और सिर्फ व्यू बना करके कोई मतलब नहीं है, तो इसलिए नहीं आ पाए, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे। और चैनल पे अगर नए हैं तो निवेदन है, या पुराने साथी हैं आज तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आपका समर्थन ही हमारी ताकत है, जरूर कीजिएगा। चलिए बात करते हैं। देखिए आप लोगों के पेपर का जो भी चीज़ है, आप लोगों को एक चीज़ बताते हैं, एक, एक संस्था होती है, उसका नाम आपने सुना होगा, पेपर कमेटी, प्रश्न पत्र समिति, जिसका गठन किया जाता है और वो आपके पेपर के ऊपर विचार करती है कि आपका पेपर कैसा होगा, वही पेपर बनाती है, एक पन्ने का मतलब वो एक हार्ड कॉपी बनाती है और वही पेपर जो बनता है वो आपके एग्जाम के लिए जा, जाता है बाद में एग्जाम के लिए। तो पहली बात मैं आपको बताऊं कि पेपर कमेटी का गठन आज तक हुआ ही नहीं है। इवन पंकज सर को, कन्हैया सर को इसीलिए भेजा गया है कि अब वो लोग अपनी जो है अपनी मीटिंग्स लें और अपने सिलेबस को जो है रिडायल करें और बीपीएससी के थ्रू। और एक और बात, बीपीएससी के अधिकारियों का आपने इंटरव्यू भी देखा होगा कहीं ना कहीं, और अगर नहीं देखा है तो मैं आपको बता देता हूं कि बीपीएससी के एक बड़े अधिकारी ने साफ साफ कहा कि इस एग्जाम में वो मतलब जो पैनल हेड हैं कि हम लोग इतना अगर सीधा सीधा ये सवाल पूछेंगे, थोड़ा ट्रिकी नहीं रखेंगे सवालों को, है ना, तो बच्चों की योग्यता की परख कैसे होगी। तो ये आप समझिए कि पेपर को लेकर के बीपीएससी का क्या हमेशा से रहा है। ठीक है, आप लोग कह रहे हैं, हम लोग भी कह रहे हैं कि पेपर थोड़ा ईजी होगा, लेकिन आप इसको हवा ले नहीं ले सकते हैं, पहली चीज़। दूसरी बात, सिलेबस अभी तक डिसाइडेड नहीं है, इसके ऊपर अभी बात ही नहीं हो रही है। अभी तो रिक्तियां मांगी गई हैं हाई स्कूल की भी और प्राथमिक की भी रिक्तियां। और इसी बीच में एक चीज़ आप नोटिस करना भूल गए कि आपकी प्राथमिक की सीटें धीरे धीरे कम होती जा रही हैं। जो डेढ़ लाख दो लाख हो रही थी वो अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार तक आ रही है। इसको लेकर के भी आपको सोचना पड़ेगा क्योंकि उसमें दोनों पक्ष हैं, बीएड वाले भी साथी हैं और डीएलएड वाले भी साथी हैं, और प्राथमिक में अगर भर्तियां कम रहेंगी तो दिक्कत होगी। इसके बारे में भी हमें सोचना पड़ेगा, इसके बारे में आगे बात करेंगे। फिलहाल बात करते हैं कि क्या है एग्जाम पैटर्न और क्या सिलेबस डिसाइड हुआ है। देखिए, मैं आपको कभी भी मिसलीड नहीं करता हूँ क्योंकि हमको कोर्स वोर्स तो बेचना नहीं है भाई, पढ़ाना तो है नहीं। तो मैं बताऊं कि सिलेबस कमेटी नहीं बनी है, अभी उसके ऊपर बात नहीं हुआ है। डायरेक्टर्स अपने अपने गए हैं और अपने अपने डायरेक्टर्स अब फाइनल पेपर कमेटी का गठन किया जाएगा। जो लोग कह रहे हैं कि जून में पेपर हो जाएगा, भैया एग्जाम से पहले टेंडर निकालना पड़ता है एग्जाम का, ये जानकारी नहीं है क्या आप लोग को? आप लोग भी तो शिक्षक हैं। टेंडर की बात नहीं, टेंडर होते होते डेढ़ महीना लग जाता है। टेंडर होना, फिर फाइनल होना, कोर्ट पड़ेगा, फिर फाइनल होगा, फिर परीक्षा समिति से रिपोर्ट लिया जाएगा, फिर सेंटर एलोकेट किया जाएगा। इतना आसान नहीं होता, पहली चीज़। दूसरी बात, सिलेबस को लेकर के अभी कमेटी बनी ही नहीं है कि सिलेबस किस तरीके का रहेगा, माइनस मार्किंग होगी नहीं होगी, इसको लेकर के इसी बात पे हंसी हुई कि अभी उन लोगों ने शुरू भी नहीं किया और आप लोगों ने माइनस मार्किंग तक पहुंचा दिया। हो सकता है कि माइनस मार्किंग ना रहे, लेकिन यह भी हो सकता है कि माइनस मार्किंग रहे क्योंकि अभी तो डिसाइड ही नहीं है। तो ये एक प्रिडिक्शन वाली बात है, पहली चीज़। दूसरी बात यह है कि जो साथी कह रहे हैं कि जैसे पेपर ने लिख दिया कि ग्रेजुएशन लेवल पे हो सकता है या स्नातक लेवल पे होगा पेपर, तो ये भी अभी टिल not decided है। अभी जो सूचना आ रही है ये लोग इतना ज़्यादा वर्क करने वाले नहीं है क्योंकि टाइम लिमिटेड है। ये बात सही है कि टाइम लिमिटेड है, उनको जल्दी करना है और मतलब जितनी जल्दी हो सके उसको करना है, तो इसके लिए वो इतना बड़ा मंथन करेंगे तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। जो सूचनाएं निकल के आ रही हैं कि सीटेट लेवल का पेपर आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा सा सीटेट से ऊपर के लेवल का पेपर आपको देखने को मिलेगा। यही एक संभावना बन रही है फिलहाल के लिए, और ज़्यादा उसमें कुछ बनने वाला नहीं है। आगे जैसा भी कोई चीज़ होगा वो निकल के आएगा तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन टिल एट सिलेबस डिसाइड नहीं है साथियों। अधिकारियों ने सिलेबस डिसाइड नहीं किया, बीपीएससी के अधिकारियों ने सिलेबस डिसाइड नहीं किया, तो ये लोग जो भी बता रहे हैं ये अपनी अपनी प्रिडिक्शंस बता रहे हैं। हाँ, मैं ये आपको बता सकता हूँ कि पंकज सर एक काफ़ी डायनेमिक ऑफिसर है और आपकी चीज़ें अब तेज़ी से बढ़ें, इसीलिए ये स्थानांतरण किया गया है ताकि चीज़ें जल्दी मूव ऑन हो। तो ये आपके लिए बस यही एक ऑफिशियल, मैं हमेशा कहता हूँ ऑफिशियल बातों पे ध्यान दीजिए, बाकी सारी चीज़ें ठीक नहीं है। लेकिन हाँ, पढ़ाई अगर आप कर रहे हैं तो आप पढ़ाई पे करते रहिए, फोकस करते रहिए। अब थोड़ा सा आप लोग जो नियमावली को लेकर के तमाम आप लोग संशोधन थे, क्या महिलाओं को पचास परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा, उसको लेकर के भी सरकार थोड़ा सा बैकफुट पे आई है और हो सकता है कि वो पचास परसेंट से थर्टी फाइव परसेंट पे आ जाए। थर्टी फाइव परसेंट भी काफ़ी बड़ा संख्या होता है, ये एक सही बात है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि फिफ्टी परसेंट सीधा मेल बाहर हो जाएंगे, पहली चीज़ तो ये, और दूसरा कि फिफ्टी परसेंट जो बचता है उसमें भी जनरल कैटेगरी में महिलाएं शामिल हो सकती हैं। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो लड़कों की सीटें जो है काफ़ी हद तक कम हो जा रही हैं, कम हो जाएंगी अगर लड़कियाँ क्वालिफाई कर गई तो, तो उसमें बराबर हिस्सा नहीं मिलेगा, ये एक दिक्कत है जिसकी वजह से इसको रोल बैक करने की बात की जा रही है। लेकिन डोमिसाइल लागू रहेगा, ये आप समझ लीजिए, डोमिसाइल लागू रहेगा और अगर आप जो यहाँ के निवासी हैं तभी आप इसमें एलिजिबल हो पाएंगे, बिहार के निवासी हैं तभी आप इसमें एलिजिबल हो पाएंगे शिक्षक में। साथ ही बीएड और बीटीसी मतलब डीएलएड दोनों ही प्राथमिक में शामिल किए जाएंगे। उनके पास बीटेट सीटेट की डिग्री होनी चाहिए, क्वालिफाई होनी चाहिए और उसके बाद वो एलिजिबल हैं आपके इस फॉर्म में शामिल होने के लिए, शिक्षक भर्ती के इस माहौल में, इस भर्ती में अपना दावेदारी देने के लिए। सेंट्रलाइज सिस्टम की बात होगी। अब बाकी सारी नियमावली की चीज़ें जो है ना, जो बहुत डीप हैं, मनोज सर से अगर प्रयास करेंगे बात करने की, अगर एक बार बात होती है, कुछ चीज़ें तय होती हैं, तब आप लोगों के बीच में आकर के एक बार ब्रीफ जो है आप सब, आप सबकी को बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। फिलहाल जो है ये सब जो भी चल रहा है ठीक है, कोर्सेज आप लोगों मतलब सबने अपने कोर्स तैयार किए होंगे, उस हिसाब से आपको पढ़ा रहे हैं, लेकिन अभी सिलेबस डिसाइड नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी मिल गई होगी। मिलता हूँ, प्रणाम।